दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मदरसन सुमी लिमिटेड ने अगर एक भी बार bonus share इशू ना किया होता, अगर उसने share split ना किया होता तो उसके share का प्राइस करेंटली 3 लाख रुपए पर share से भी ज़्यादा होता है। तो कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं, कौन सी ऐसी कंपनियां हैं जो कि आने वाले समय में bonus shares इशू कर सकती हैं, कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि share split कर सकते हैं। तो bonus shares और share split से स्टॉक के दाम कम रहते हैं, लेकिन स्टॉक की कीमत बहुत ही ज़बरदस्त रहती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनकी की फेस वैल्यू यहाँ पे 10 के आसपास है और यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे कि इन स्टॉक्स में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले समय में हमें मल्टीबैगर रिटर्न्स मिल सकते हैं या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे जो पहला स्टॉक है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है Prince Pipes and Fittings Limited. यहाँ पे देख सकते हैं 760 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। बेसिक इन्फॉर्मेशन टिकर टेप की इसमें डिटेल में हम नहीं जाएंगे, आप हमारी पिछली वीडियोस देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि कौन से वो पैरामीटर्स हम देखते हैं जब हम फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे होते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे ऑब्वियसली फंडामेंटल एनालिसिस नहीं कर रहे हैं इस वीडियो में, क्योंकि ऑब्वियसली इन सारे स्टॉक्स के फंडामेंटल्स बेहतरीन है। ठीक है, यहाँ पे एक ही बात हम देखेंगे ऑल टाइम चार्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे इन्होंने करीब 331% के आसपास रिटर्न्स दिया है। तो ये कंसिस्टेंटली डिविडेंड पेइंग कंपनी और कंसिस्टेंटली डिविडेंड पेइंग कंपनी के साथ ही साथ जो इनका फेस वैल्यू है यहाँ पे 10 रुपये के आसपास है। ठीक है, तो 10 रुपये का फेस वैल्यू यानी आने वाले समय में stock split होगा और stock split होगा तो आपके नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेंगे और आपके नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करते हैं इन शेयर्स को तो आपको अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न्स मिल सकता है। से फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए आपके पास 100 शेयर्स हैं और इन्होंने अपना stock split कर दिया, फेस वैल्यू यहाँ पे 1 रुपये का कर दिया, तो आपके पास ऑल ऑफ अ सडन यहाँ पे 1000 शेयर्स हो जाएंगे। ठीक, 1000 शेयर्स तो हो जाएंगे, बट आपको ये भी समझना है कि जो स्टॉक प्राइस है उसमें भी कमी आएगी। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप रखते हैं तो आपको फिर से ये स्टॉक प्राइस अटेन होगा, तो 1000 शेयर्स के हिसाब से फिर से आपको एक ज़बरदस्त मल्टी बैगर रिटर्न्स मिलेगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में। तो हमारा जो अगला स्टॉक है वो है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड। यहाँ पे 100 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे अगर हम ऑल टाइम चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे इसने ज़बरदस्त 359% के आसपास रिटर्न्स दिया। यहाँ पे अगर हम कॉर्पोरेट एक्शंस देखें तो आप देख सकते हैं 2018 में भी bonus shares इशू किया था इन्होंने, 2016 में भी bonus shares इशू किया था, तो bonus shares भी इशू करते रहते हैं। और यहाँ पे फेस वैल्यू जो है वो 10 रुपये की, तो आने वाले समय में stock split भी इसमें हो सकता है। डिविडेंड देखिए कितना बेहतरीन डिविडेंड यील्ड 10% के आसपास है इसका। प्रॉफिटेबल है ये कंपनी, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव में है बट लॉन्ग टर्म के लिए ये ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट हो सकता है आने वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट को देखते हुए, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में अगर एक अच्छी खासी ग्रोथ होती है तो आपको इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन में भी एक ज़बरदस्त रिटर्न्स देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो बात कर लेते हैं अगले स्टॉक के बारे में जो कि है गुजरात स्टेट पेट्रोनेट लिमिटेड। 268 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और करंटली अंडर वैल्यूड भी है, यानी कि करंट प्राइस पे बाइंग भी की जा सकती है। और लॉन्ग टर्म का चार्ट यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म चार्ट पे 571% के आसपास रिटर्न्स दिया है। हायर हाइज हायर लोज वाला पैटर्न अगर फॉलो करता है कोई भी स्टॉक तो लॉन्ग टर्म के लिए हमें ज़रूर होल्ड करना चाहिए ऐसे स्टॉक्स में। और बेसिक फंडामेंटल्स यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं कि डिविडेंड पेइंग्स के साथ ही साथ प्रॉफिटेबल भी है, कैश फ्लो भी है, लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से और ग्राहम नंबर के आसपास मिल रहा है। तो इसी के बेसिस पे इसमें करंट प्राइस पे भी बाइंग की जा सकती है। यहाँ पे देख सकते हैं कि फेस वैल्यू 10 का है तो आने वाले समय में stock split हो सकता है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले स्टॉक के बारे में जो कि है मिश्रा धातु निगम लिमिटेड। यहाँ पे 200 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर हम यहाँ पे ऑल टाइम चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे इसने 122% के आसपास रिटर्न्स दिया है और यहाँ पे एक ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। अगर हम यहाँ पे देखें बेसिक फंडामेंटल डिटेल्स तो आप देख सकते हैं डिविडेंड पेइंग कंपनी है, प्रॉफिटेबल है और कैश फ्लो थोड़ा सा नेगेटिव है, इग्नोर कर सकते हैं इसको फिलहाल के लिए। पेट्रोस्की इसको लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है, ग्राहम नंबर 91 का और करंटली ये थोड़ा डबल प्राइस में मिल रहा है, तो कोशिश करनी चाहिए कि अगर हमें डिस्काउंटेड प्राइस पे मिले तो बाइंग करें। यहाँ पे देख सकते हैं फेस वैल्यू 10 का है तो आने वाले समय में इसमें stock split हो सकता है। और ये सारे स्टॉक्स ऐसे हैं कि इनमें डेट या तो कम रहता है या तो डेप्ट टू इक्विटी 1 से कम रहता है, तो जनरली हमें ऐसे स्टॉक्स में ही लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिनमें कि डेट टू इक्विटी 1 से कम देखने को मिले। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगला स्टॉक कौन सा है। तो यहाँ पे अगला जो स्टॉक है वो है IOL pharmaceuticals and chemicals limited. यहाँ पे 620 रुपये के आसपास ये स्टॉक मिल रहा है और इसका ऑल टाइम चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं कि 1020% के आसपास रिटर्न्स ऑलरेडी दे चुका है। यहाँ पे कंसिस्टेंटली डिविडेंड पेइंग कंपनी के साथ ही साथ ये प्रॉफिटेबल है और कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पेट्रोस्की स्कोर भी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रहा है, ग्राहम नंबर 575 का और ग्राहम नंबर के आसपास मिल रहा है, तो करंट प्राइस पे भी बाइंग करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। मार्केट में गिरावट के साथ अगर गिरावट होती है तो और अपॉर्चुनिटी रहती है ऐसे स्टॉक्स में बाई करने के लिए। यहाँ पे फेस वैल्यू देखिए तो 10 का फेस वैल्यू है, तो आने वाले समय में stock split हो सकता है। डेप्ट टू इक्विटी फिर से देखिए यहाँ पे बिल्कुल जीरो डेप्ट की कैटेगरी की कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है और लॉन्ग टर्म के लिए मल्टी बैगर रिटर्न्स दे सकती है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगली कंपनी कौन सी है। तो ये है GNFC। यहाँ पे देख सकते हैं 375 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे ऑल टाइम चार्ट देख लेते हैं तो ऑल टाइम चार्ट पे देख सकते हैं 805% के आसपास रिटर्न्स दिया है। और यहाँ पे डिटेल्स अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि डिविडेंड पेइंग कंपनी है और डिविडेंड पेइंग कंपनी के साथ ही साथ प्रॉफिटेबल है और यहाँ पे कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पेट्रोस्की स्कोर भी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है, 628 का यहाँ पे ग्राम नंबर और करंटली 50% डिस्काउंट पे ये स्टॉक मिल रहा है, तो ज़रूर बाई करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। और डेट देखें केवल 4 करोड़ का डेप्ट है, डेप्ट टू इक्विटी बिल्कुल जीरो है, लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठती है और यहाँ पे आने वाले समय में stock split भी हो सकता है। तो stock split होता है तो आपके नंबर ऑफ share बढ़ेंगे और नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ने के साथ ही साथ लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ठीक है, यहाँ पे बात कर लेते हैं VST ट्रिलर्स एंड ट्रैक्टर्स के बारे में। 1888 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम चार्ट यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे इसने यहाँ पे 288% के आसपास रिटर्न्स दिया है। और ओवरऑल फंडामेंटल्स देखें तो डिविडेंड पेइंग कंपनी है, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर भी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है। ग्राहम नंबर यहाँ पे 1200 के आसपास है, थोड़ा सा महंगा मिल रहा है करंट प्राइस पे। रिटर्न्स वगैरह आप देख सकते हैं ज़्यादा बेहतरीन तो नहीं है, बट सिंस हम इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, इस पर्टिकुलर बिजनेस में एक ग्रोथ अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं फेस वैल्यू 10 का है, तो आने वाले समय में stock split भी मिल सकता है और ऐसे स्टॉक्स आपको बोनस शेयर्स भी इशू कर सकते हैं। और यहाँ पे देखें तो स्कॉट्स लिमिटेड जो पर्टिकुलर स्टॉक है, यहाँ पे 1200 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम चार्ट देख लेते हैं इसका, तो ऑल टाइम चार्ट पे आप देख सकते हैं कि इसने ओवरऑल यहाँ पे 488% के आसपास रिटर्न्स दिया है। एक बेहतरीन मिड कैप की कंपनी है ये। और अगर हम यहाँ पे देखें ओवरऑल डिटेल्स तो आप देख सकते हैं डिविडेंड पेइंग कंपनी है, प्रॉफिटेबल है और साथ ही साथ यहाँ पे कैश फ्लो थोड़ा सा नेगेटिव आपको देखने को मिल रहा है। पेट्रोस्की स्कोर लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है। 736 का ग्राहम नंबर करेंटली थोड़ा सा महंगा मिल रहा है ये। और डेट की बात करें 60 करोड़ का डेट है, डेट टू इक्विटी 0.01 है, तो फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। फेस वैल्यू यहाँ पे 10 का है, तो आने वाले समय में stock split हो सकता है इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी। ठीक है, बात कर लेते हैं अगली कंपनी की जो कि है यहाँ पे एक finance insurance company SBI life insurance. 964 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। इसका ऑल टाइम चार्ट यहाँ पे देख लेते हैं, तो ऑल टाइम चार्ट पे आप देख सकते हैं इसने 36% के आसपास रिटर्न्स दिया और चार्ट पैटर्न अभी से आपको हायर हाइज हायर लोज वाला दिख रहा है, तो इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है और आने वाले समय में इंश्योरेंस कंपनियों में आपको एक ज़बरदस्त स्कोप है बिजनेस ग्रोथ के लिए। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं डिविडेंड पे कर रही है, डिविडेंड पे करने के साथ ही साथ प्रॉफिटेबल है और यहाँ पे कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पेट्रोस्की स्कोर 5 का है, हालांकि इंश्योरेंस और NBFCs के लिए हम ये सब डिटेल्स नहीं देखते हैं। और डेप्ट देखें तो बिल्कुल जीरो डेप्ट की कैटेगरी की कंपनी है, तो फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखें तो फेस वैल्यू 10 का है, तो आने वाले समय में इसमें stock split भी हो सकता है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं अगली कंपनी कौन सी है। तो ये है टाटा ग्रुप की कंपनी टाटा केमिकल्स लिमिटेड। 710 रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे देखिए ऑल टाइम चार्ट तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पे ज़बरदस्त 2700% के आसपास रिटर्न्स दिया है और ये कंसिस्टेंटली डिविडेंड पेइंग कंपनी के साथ ही साथ प्रॉफिटेबल है। प्रॉफिटेबल के साथ यहाँ पे देखें तो कैश फ्लो थोड़ा सा नेगेटिव में है, बट पेट्रोस्की स्कोर यहाँ पे 5 का है, ग्राहम नंबर 356 का और करंटली डबल दाम पे ये मिल रहा है। तो डबल दाम पे मिलने के मतलब ये है कि भाई थोड़ा सा बार्गेन प्राइस पे अगर मिले तो हम इसमें लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे फेस वैल्यू 10 का है, तो 10 के फेस वैल्यू के साथ ही साथ आने वाले समय में stock split भी हो सकता है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। ठीक है, यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 0.32% के आसपास है, फेस वैल्यू यहाँ पे 10 का है, आने वाले समय में stock split हो सकता है। रिसेंटली इन्होंने राइट्स इशू भी दिए थे राइट्स इशू भी एक फैक्टर होता है जो कि आपको नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज करने में मदद करता है, क्योंकि डिस्काउंट प्राइस पे आपको मिलता है राइट्स इशू के तहत। और bonus shares अगर देती हैं कंपनियां तो ज़बरदस्त एक अच्छा खासा नंबर ऑफ शेयर्स आप इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉफिटेबल है, हालांकि कैश फ्लो नेगेटिव है। पेट्रोस्की स्कोर लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रहा है। ग्राहम नंबर 1388 का और करंटली ये थोड़ा सा महंगा मिल रहा है। इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और होल्ड कर सकते हैं। आने वाले समय में आपको एक ज़बरदस्त मल्टी बैगर रिटर्न्स मिलने के चांसेस इसमें ज़्यादा रहेंगे। ठीक है, यहाँ पे बात कर लेते हैं अगली कंपनी की जो कि है यहाँ पे माइंडट्री लिमिटेड, IT की कंपनी है। डिविडेंड पे करती है, प्रॉफिटेबल है ये कंपनी। यहाँ पे प्रॉफिटेबल के साथ ही साथ कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पेट्रोस्की स्कोर भी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठता है। ग्राहम नंबर भी यहाँ पे 631 का है और करंटली 4 गुना महंगे दाम पे मिल रहा है। IT stocks में अभी थोड़ा सा आपको कॉशियस रहना चाहिए। अगर कम प्राइस पे मिले, बार्गेन प्राइस पे मिले तभी बाई करिए, क्योंकि पीजी रेशियो वगैरह भी आप देखिए ओवर वैल्यूड के साइंस यहाँ पे दिखा रहा है। ठीक है, डेट यहाँ पे 538 करोड़ का है, डेट टू इक्विटी 0.12 है, तो फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। फेस वैल्यू यहाँ पे 10 का है, तो आने वाले समय में stock split हो सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। I think उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। यहाँ पर हम विप्रो, मदरसन सुमी, इन्फोसिस के बारे में इसलिए नहीं बात करें क्योंकि ऑलरेडी हम या तो इनके बारे में बात कर चुके हैं या तो भाई ऑब्वियसली सबको एटलीस्ट मालूम ही रहता है कि इन्फोसिस, मदरसन सुमी और Wipro one of the best bonus paying shares हैं और आपकी पोर्टफोलियो में ज़रूर होने चाहिए। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि भाई किसी का रिकमेंडेशन नहीं होता है कि आप ब्लाइंडली इन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करिए। आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।